मित्रों आटमाटिक गंस फायर करते समय काफी गर्म हो जाती हैं जहां AK-47 जैसी आटमाटिक राइफल्स एक मिनिट में 600 गोलियां बढ़सा सकती हैं तो वहीं हेवी मशीन गंस एक मिनिट में 1000 से 6000 गोलियां बढ़साने में सक्षम रही बात बढ़ते टेंपरेचर की तो कंटिन्योस फायरिंग करने से ओवर हीटिंग के बज़े से गंस के टेंपरेचर लगबग 550 डिगरी तक पहुंच जाते हैं वहीं इंडियन आर्मी उज़ करती है NSV हेवी मशीन गं जो काफी टिकाओ है